हेलो नमस्कार दोस्तो मैं बनाने जा रही हूं राजमा और यह मैंने दो तेज पत्ता लिये हैं दाल चीनी के एक टुकड़ा और एक बड़ी लाजची चार-पांच लॉंग और चार-पांच काली मिर्च और लैसन राजमा बॉयल होगा तभी यह मसाले खड़े मसाले उससे में डाल देंगे और यह मैंने राजमा नायट में बिगा के रखा था यह मसाले भी यह डाल देंगे सारा क्यूंब इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका पंदर 20 मिनिट में बहुत अच्छे से बॉयल हो जाएगा अब लीट सी कवर करके हम टाक देंगे इसको हमारा राजमा बॉयल हो चुका है अब हम बनाएंगे मसाला बनाएंगे यह मैंने यह सर्शों का तेल लिया है और यह मैंने दो प्याज और यह अद्रक इसको चौपर से बारी काट लेंगे कि मैंने तीन टामाटर लेंगे इनको भी हम बारी काट लेंगे एक चम्म जीरा और यह चौप किया हुआ प्याज और यह मैंने हेंग डाल दिये हैंग हेंग बहुत अच्छा प्लेवर आता है इंका यह राजमा थोड़े हैवी भी होते हैं तो हिंग जरूरी होती है डालने इसमाट अब प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूंज लेंगे है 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 युदी को मारा प्याज बुंज रहा है है अब मिसमें बाइलेज एक चमच हल्दी पावडर और एक चमच मर्ची पावडर डालेंगे शाल को चमच मर्ची और यह कम तेक ही खी ऊंद्ध ॥ े और दो चमच धनी आ, यह जिसा श्लामree कि यह चेने सब्लाइब नावा चला का आपको अच्छे सब्लें जाएं चला है जाधा है इसके बूलना पर हुए सब्सक्राइब अच्छी सब्लाइब ट्माटर घटटा हुए और तमाटर को तब तक पकाएंगे जब तक यह सॉप्ट ना होजाए दोस्तों कुछ हमत करके यह वीडियो बना रहे हैं प्लीज आप इसको देखना और मेरा सपोर्ट भी करना कि कोई काम करने इस पहले एक डर बहुत डर होता है कि करूं न करूं करूं कि न करूं अब समझ सकते हो कि स्टार्ट अप कोई भी काम करने में कितना डर होता है और मेरे बीडियो अगर पशंद आए तो प्लीज लाइक सस्क्राइब जरूर करना और मैं यहां जंबू में रहती हूं तो मैं यहां के जो टेंपल्स हैं यहां पर ब्लॉगिंग करने की कोशिस करूंगी आप अगर कहोगे तो मैं ब्लॉगिंग जरूर करूंगी को यहां के जो मंदिर हैं वो उनके दर्शन करा सकूं और जो हमारी रेस्पी हैं वो भी शेयर कर शकूं आपसे इसके लिए प्लीज मेरी वीडियो को लाइक सुस्क्राइब जरूर करना यह हमारा देख मसाला भी बन गया और आज मावी बॉयल होगे अब हम इसको टाल देंगे कर देंगे इसमें देखिक तमैसी हो गया ना राजमा और पता है क्या हुआ मैंने नमक डाला वो सूटने हो पाया प्लीज ना आप लोग सोचों के नमक डाला ही नहीं मैंने मैंने डाला है नमक वो सूटने हो पाया यह थोड़ा में थोड़ा साल कासा गाड़ा लग रहा है क्योंकि चावल के साथ थोड़ी तरी और ग्रेवी भी जरूरी होती है थोड़ा इसमें पानी डाल दोंगे आप अपने हिसाब से कितना गाड़ा बैसा करना है वो डाल सकते हो मैंने थोड़ा पानी डाला क्योंकि चावलों के साथ खाएंगे और पता है जम्बू कश्मीर की तो साहन है राजमा आप लोग जब भी आते आपने देखा होगा बैस को माता की दर्शन करने तो वहां सबसे ज़्यादा राजमाई चावल मिलते हैं तो मैंने कुछ कोशिस किये यहां की तरह राजमा बनाने की प्लीज अब हम बनाएंगे चावल जो आज तड़का देखे चावल बनाएं यानि पुलाव की तरह हैं मैंने घी लिया है अब इसको गरम करेंगे जब घी गरम हो जाएगा ना इसमें थोड़ा जीरा और दो तेन लॉंग दो तीन काली मिर्श डाल देंगे क्योंकि सब्सक्राइब तो चावल थोड़े तो आसे फ्लेवर भी चैंज हो जाता बोलते थोड़े नुक्षान भी नहीं करते हैं तो मैं ऐसे बनाते हूं बहुत गम चावल बनाती हूं तो इसमें थोड़ा जीरा और लॉंग और काली मिर्श इसे बाम डाल देंगे जीरा चीटकने लगा है अब हम इसमें चावल डालेंगे जावलों को मैंने बस अभी दुलाया पहले से बिगो की नहीं रखे पे चावल और बस अभी बिगोई है बिगोई क्या दुलके ही मैंने तुरंत तेस में डाले हैं पहले से नहीं भीगाये थे मैंने चावल और जब आप खुले चावल इस तरह बनाते हो ना तो धीरे धीरे बनते हैं उनका स्वाद भी अच्छा होता है और नुक्षान भी नहीं करते हैं जो हम प्रैसर कुकर में बनाते हैं ना चावल वह जल्दी बनतो जाते लेकिन वह थोड़ा नुक्षान कर जाते हैं चावल और यह दीरे धीरे बनते हैं कर टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है अगा कि आप अगे और हम बस्ये बन जाया हम बनने रख जाएंगे और है जब एक बोईल आजाए ना फिर मीडी बिल्कुल स्लो कर देंगा जिसे धीरे-धीरे बनेंगे तेजर नहीं रखना है बिल्कुल स्लो कर देंग और यह देख हमारी घावलें भी बन गई बस थोड़ा और रोजा अब इसमें आदा चमच थोड़ा गर मसाला डालेंगे अब आदा चमच गर मसाला अब तो थोड़ा दो तीन मिनट टुझ द्याएंगे अब यह लेड़ा से कवर करके इसका बहुत अच्छा प्लेवर आएगा और यह हम रायता बना लेते गाजर का रायता बनाएंगे वस्तभी यह दही मैंने अच्छा डाल दी और नमक दाल देंगे यह देश्च में बहुत अच्छा लगता है अब राजमा है छोले है या इस तरह कि अगर कोई भी सब्जी बनाए ना अगर से सिंपल सा राजमा वो रायता बनाए बहुत अच्छा लगता है कि अगर कि अगर कि अगर कि इसका खीरे का गाजर का मूली का ऐसे कोई भी रायता बना सकते हुआ सिंपल लिक्दम कि बन गया हमारा रायता अब इसमे में धनिया पत्ती डाल दूँए को देखो राजमा हो भी नहीं तम अच्छे से बन गया हमाज में धनिया पत्ती डाल दूँए कि अच्छे से पत्ती डाल दूँए इसको डाग देंगे अच्छे इधर मेरे चावल भी तयार हो जा रहे हैं बस रोटियां और बनाने रोटियां बना रहे हैं तो यह अच्छे तयार हो चुकि यह चावल भी दर तयार हो गए मैंने रोटियो वाल हो जो बीडियो था ना उसको मैंने शूट नहीं किया मैंने रोटियां तो सबको आती है थोड़ी सैलेड भी बना ली प्याज और मूली और गाजर एका सैलेड देगो यह मेरा लंच तयार हो गया